गर्मियों का सीज़न स्टार्ट होने वाला है और गर्मी में नहीं मिलती है लाल वाली गाजर। तो मार्केट में गाजर गायब होने से पहले लास्ट टाइम मैं सोची क्यों ना गाजर का हलवा बना लूँ। तो हलवा मैं बना रही हूँ बिना गुड़, चीनी या फिर बिना मावा के। हलवा को मीठा करने के लिए यहाँ मैं डाल रही हूँ खजूर। तो खजूर से सारे बीज को पहले अलग कर दूँगी। अलग करने के बाद इसमें और एक इंग्रेडिएंट ऐड करूँगी जो है किशमिश। और दोनों को साथ में भिगो लेंगे तो दूध डालकर इसे सॉफ्ट होने तक छोड़ देंगे। मिक्स कर लेंगे एक बार और इसे छोड़ देंगे। तब तक चलिए गाजर को ग्रेट करके रख लेती हूँ। तो सारे गाजर को अच्छे से धोने के बाद छील ली और उसके बाद ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट करना शुरू कर दी। आपने इस सीज़न में कितने बार गाजर का हलवा बनाया और इस तरह से बनाया है कि नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। लीजिए, सारे गाजर को ग्रेट कर ली और साथ ही ये भी सॉफ्ट हो गया है खजूर और किशमिश तो दोनों को चलते हैं, पीस लेते हैं। तो जार में डालने के बाद इसका बिल्कुल बारीक पेस्ट मैं तैयार कर ली हूँ। देखिए कुछ इस तरह का रहेगा, जो कि हलवा में जाने के बाद ये नेचुरल मिठास करेगा। हलवा बनाने के लिए सारी चीज़ें तैयार है तो चलते हैं बनाने के लिए। तो कढ़ाई में डालना है हाफ़ कप घी। गैस का फ्लेम मीडियम में रखी हूँ और घी के गर्म होते ही अब ये ग्रेट किया हुआ सारा गाजर डाल देना है। तो यहाँ मैं एक केजी गाजर का इस्तेमाल कर रही हूँ इस हलवा को बनाने के लिए। अब गाजर को घी के साथ अच्छी तरह पाँच से सात मिनट के लिए भून लेंगे। गाजर का हलवा बनाना बहुत ही इजी है, ये कोई रॉकेट साइंस है नहीं कि बहुत ही डिफ़िकल्ट रहेगा इसे बनाना। बस छः इंग्रेडिएंट लगता है इसे बनाने में। आप किस तरह बनाते हो? कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इसे भूनते हुए सात मिनट का टाइम हो चुका है तो अब इसे सॉफ्ट करना है। तो बस इसी टाइम पे डाल देंगे दूध। तो यहाँ मैं एक के जी गाजर ली हूँ तो इसमें डाल रही हूँ एक लीटर फुल फैट मिल्क। हलवा जब भी बनाए ना, लाल वाले गाजर से ही बनाए, ऑरेंज वाले गाजर का ना बनाए, क्योंकि टेस्टी लाल वाले गाजर का ही ज़्यादा अच्छा लगता है हलवा। तो मिल्क डालने के बाद एक बार मिक्स कर लेंगे और इसे कवर करके पकाएँगे जब तक गाजर सॉफ्ट ना हो जाए। तो बस अब गैस का फ्लेम मीडियम टू लो पे रखकर इसे कवर कर दूँगी। बीच बीच में लेकिन कवर हटाकर एक बार मिक्स कर लेंगे ताकि गाजर जो है वो जले नहीं, नीचे से चिपके नहीं बर्तन के तले से। तो एक बार मिक्स कर लेंगे और फिर से कवर करके पकाएँगे। गाजर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए या फिर मिल्क अच्छे से रिड्यूस ना हो जाए। गाजर सॉफ्ट हो चुका है और मिल्क भी देखिए कम हो गया है तो इसी टाइम पे डाल दूँगी जो डेट्स और किशमिश को पीस कर रखी थी। तो सारा इसी टाइम पे डाल देना है।
तो इस हलवे के लिए मैं मावा का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, लेकिन इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़ा चम्मच मिल्क पाउडर। इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आता है, मावा की कमी को दूर कर देता है हलवा में। और इसमें भी मिठास होता है तो गाजर का हलवा इससे भी मीठा हो जाता है। मैं इस सीज़न काफ़ी बार गाजर का हलवा बनाई, लेकिन एक बार भी मुझे आप लोगों के साथ शेयर करने का मौका नहीं लगा। तो मैं सोची क्यों ना लास्ट टाइम जब मैं गाजर का हलवा बना रही हूँ इस सीज़न का लास्ट तो आप सभी के साथ शेयर क्यों ना करूँ। मेरी बेटी को गाजर का हलवा बहुत ही पसंद है और उसका बर्थडे भी है तो मैं सोची क्यों ना उसके लिए स्पेशल ये गाजर का हलवा बनाऊँ। तो जब इस तरह से दूध सारा रिड्यूस हो जाए, गाजर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए तो इस टाइम पे डाल दूँगी दो चम्मच घी, साथ ही एक चम्मच इलायची पाउडर भी ऐड करना है। इससे स्वाद और सुगंध बहुत ही अच्छा आता है और अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स को इस तरह चॉप करके डाल दें। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं ड्राई फ्रूट्स का। तो देखिए, ये देखने में ही बहुत ही अच्छा लग रहा है, खाने में ज़बरदस्त बना था। तो बस अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस गाजर का हलवा ना मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बनाई हूँ, क्योंकि मेरी बेटी को बहुत ही पसंद है और वो ज़्यादा दिनों तक इसे खा सके। ठंडा हो जाने के बाद इसे एयर टाइट कंटेनर में पैक करके फ्रिज में स्टोर करके रख दूँगी और जब भी खाने का मन करे फ्रिज से निकाले और गर्म करके एंजॉय करें। हलवा आप देख सकते हैं, गाजर पूरी तरह से सॉफ्ट हो गया है और दूध भी पूरी तरह से सूख चुका है तो हलवा बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। तो अब इसकी प्लेटिंग कर लेती हूँ। खजूर और किशमिश की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, यदि मीठा ज़्यादा पसंद हो तो क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो लीजिए, प्लेटिंग हो गई है और ये देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब बस अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट से इसे डेकोरेट कर दूँगी और ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। बिना गुड़ चीनी के ये गाजर का हलवा की रेसिपी आप सभी को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड एंड फैमिली के साथ एंड बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो हलवे को टेस्ट कर रही हूँ और ये बनी है बहुत ही ज़बरदस्त। वीडियो को लास्ट तक देखने का आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अब मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें।